अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, welcome to जोर का जोड़। मीरब जीशान की तरफ से आपको एक बार फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, आखिर वो घड़ी आ गई है जब Pakistan आज साबित करेगा कि क्या वो जीत पाएगा या नहीं जीत पाएगा, क्योंकि इंग्लैंड सीरीज के साथ Pakistan का आज पहला मैच है। Pakistan की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, अभी तक कोई खास चीज़ सामने नहीं आई है, लेकिन कादिर ख्वाजा मेरे साथ मौजूद है, उनसे जानेंगे, उनसे कंफर्मेशन लेंगे। बड़ी अजीब अजीब खबरें भी सामने आई थी, उन पर यकीन नहीं करना बिल्कुल भी। जब कादिर ख्वाजा बैठे हो तो हमारे पास खबरें जो है वो सही आती हैं। दूसरी तरफ आज मैंने सोचा कि आमिर नज़ीर साहब को बुला लेते हैं, बहुत अरसा हो गया, थोड़ा थोड़ा सा ना हमें प्रेशर भी चाहिए क्रिकेट के ऊपर, थोड़ा ज़रा एंटी ओपिनियन भी चाहिए। तो आज अब मेरा पैनल माशाल्लाह से रंगीन है, पैनल की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बताती चलूँ कि बहुत अच्छे ज़बरदस्त किस्म के फैसले पीसीबी में भी हो रहे हैं और इसके अलावा सुना जा रहा है कि आईसीसी जो है वो कहीं ना कहीं बीसीसीआई को भी काफ़ी सपोर्ट कर रही है, काफ़ी प्रमोट कर रही है, उसके लिए अच्छे अच्छे फैसले कर रही है। तो देखना ये है कि आईसीसी और बीसीसीआई एक तरफ, पीसीबी के फैसले एक तरफ, किसका पलड़ा भारी होता है। मैच बेसिकली पाक भारत में नहीं है, बेसिकली देखा जाए तो पीसीबी और बीसीसीआई के अंदर है। तो नाज़रीन इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले आपकी मुलाकात करवाती चलूँ, नाज़रीन हमारे साथ मौजूद है कादिर ख्वाजा, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं SAMAA TV के। अस्सलाम वालेकुम कादिर।
वालेकुम अस्सलाम मेरा।
दूसरी जानिब नाज़रीन आपके फेवरेट जिनका बेसब्री से आपको इंतजार था, कमेंट्स में बार बार पूछा जा रहा था आमिर नज़ीर साहब कहाँ हैं, तो आज आपकी मुलाकात करवाते हैं। आमिर नज़ीर साहब अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम मीरब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने दोबारा मदऊ किया मुझे।
जज़ाकल्लाह। मैं इसीलिए यहाँ पर बैठती हूँ कि बस मदऊ करती रहूँ अपनी तरफ, आ, मेरा मतलब है कमेंट्स की तरफ, लोगों की तरफ। तो सबसे पहले आमिर साहब आपसे जानना चाहूँगी कि देखें जिस तरह से मतलब गुफ्तगू हो रही थी कि कम्बिनेशन क्या होना चाहिए, टीम क्या होनी चाहिए, कल Babar Azam की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उन्होंने कहा कि मैं नंबर थ्री पर आऊँगा। तो अब ओपनिंग पेयर की अगर बात की जाए तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मोहम्मद रिजवान या फिर उस्मान खान और साथ साइम अयूब, मोहम्मद रिजवान तो मस्ट हो सकते हैं। तो क्या अगर ये सूरत हाल होती है तो इससे कोई अच्छा इम्पैक्ट आता है?
देखिए मीरब, हमारे पास चार ओपनर हैं, रिजवान, बाबर, साइम और फ़खर, यानी कि ये चारों ओपनर्स हैं।
हम्म
देखिए ये Babar Azam ने आके ये स्टेटमेंट दे दिया कि मैं नंबर थ्री पे खेलूंगा, जो मैं और जितने भी Pakistan के क्रिकेटर थे ना टॉप, उनको उनको कह दिया भाई आप प्लीज चुप करें, मैंने ये फैसला दे दिया है कि मैं नंबर थ्री के आऊँगा।
हम्म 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 हम्म
देखिए ये एक बहुत बड़ी बात है। एक कैप्टन देखें ना, लोग कहते हैं ना फ्रंट पे आना चाहिए, देखिए वो फ्रंट पे आया, उसने कहा जी मैं नीचे आता हूँ।
हम्म
देखा आपको याद होगा कि रिजवान को जब ओपन से हटाया गया तो रिजवान रिजवान साहब नाराज हो गए थे कि जी मैं तो ओपन ही खेलूंगा।
हाँ।
उसने मीटिंग भी की, उन्हें कॉन्फ्रेंस भी की, उसने पूरी अवाम को भी बता दिया।
हम्म हम्म
देखिए ये चीज़ें होती हैं नेशनल लेवल पे, ये जो चीज़ें ना अंदर टेबल पे बैठ के बात करनी चाहिए, मीडिया के ऊपर या लोगों को आगे नहीं बताना चाहिए।
हम्म
ये Pakistan की टीम है, आप अगर अच्छे बैट्समैन हो ना, मैं मिसाल देता हूँ एडम गिलक्रिस्ट की, वो ओपन करता था टेस्ट वन, वन डे में और टेस्ट में वो छठे सातवें नंबर पे आता था, वो भी विकेट कीपर बैट्समैन था, मगर वहां पे छठे पे आके वो सौ सौ करता था।
बिल्कुल। हाँ। हम्म। हम्म।
बात यह है कि यू आर प्रोफेशनल, आपको माइंड हर लिहाज से आपको तैयार रखना चाहिए।
हम्म।
मसला यह है कि बाबर ने जो फैसला किया, मैं मैं तो बड़ा खुश हूँ, मुतमिन हूँ, क्योंकि मैं भी एक सपोर्टर था कि बाबर और रिजवान की जो ओपनिंग का एक रिदम बना हुआ है, आप दो साल से देख लें वही रन कर रहे हैं और इन दोनों को निकाल दे तो आपके बैट्समैनों से रन ही नहीं बनाए हुए।
हाँ। हाँ। हम्म।
यही लोग हैं दोनों जो रन बन, बनाते हुए आ रहे हैं।
हम्म।
बाबर ने जो फैसला किया मैं तो बड़ा खुश हूँ, अब लोग खुश हों या ना मैं नहीं उनको जानता, मगर ये देखिए अब साइम के ऊपर बहुत जिम्मेदारी है, साइम को रन बनाना पड़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखिए वो देखें मीरब, हमने ना नहीं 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 मेरी बात सुने मीरब, एक बच्चे को ना बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, अभी स्टिल यंग है।
हम्म। तो कैसे रन बनाएंगे, वो तो देखते ही नहीं है।
देखिए हमारे कुछ ऐसे प्लेयर हैं, ऐसी मिसालें दूंगा जिन्हें सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ वन डे टी ट्वेंटी खेल के जाके सौ रन बनाए हुए हैं, ठीक है ना।
हाँ जी।
तो हम ऐसे बच्चों को डिस्कार्ड करके हमने बड़ा सत्यानाश किया हुआ अपने फ्यूचर का।
हम्म।
मगर मैं कहता हूँ अब थोड़ा सा ना फखर जमान के ऊपर भी ना, अगर साइम नहीं चलता तो आपके ऑप्शन तो फखर जमान की भी है, आप फखर जमान को भी ओपन लेके जा सकते हैं।
हाँ, बिल्कुल। हम्म।
मगर ये ये गुड फैसला
फखर जमान ओपन पे कैसे सेट होता है? उसकी परफॉर्मेंस ही और है, उसका
नहीं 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 नहीं
नहीं नहीं नहीं, वो वो
अंदाज ही और है।
नहीं, वो ओपनर है,
एक वो एक ऐसा बैट्समैन है जिसको आप पांचवें नंबर पे भेजेंगे उसने वही बैटिंग करनी है,
हाँ। हम्म।
उसका स्टाइल वही है जी,
उसको आप ओपन भेजेंगे उसने वही बैटिंग करनी है।
हम्म।
बिल्कुल,
ये बिल्कुल आमिर साहब ठीक कह रहे हैं, ये हमारे पास चार ऑप्शंस हैं।
हाँ।
ओपनिंग में आप शफलिंग कर सकते हैं, मिडल ऑर्डर पे आप शफलिंग नहीं कर सकते।
ठीक है। हम्म।
आपने अगर बाबर आजम ने कुर्बानी दी है साइम अयूब के लिए तो ये बड़ी अच्छी बात है कि वो एक यंगस्टर को मौका दे रहे हैं और
हाँ।
यस बिल्कुल
भरपूर मौका दे रहे हैं। लेकिन मैं दोबारा कहता हूँ कि ये वाली रवायत दूसरों के लिए भी बरकरार रहनी चाहिए।
हाँ।
ये रवायत उस्मान खान के लिए भी बरकरार नहीं रहनी चाहिए, ये इमाद वसीम के लिए भी, शादाब के लिए भी, और बाकी जो लोग अपनी बारी का इंतज़ार करते हैं, जो बेंच पर ही बैठे रहते हैं बेचारे मुख्तलिफ सीरीज़ में, उनको भी इसी तरह मौका देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
साइम अयूब नो डाउट बड़ा अच्छा परफॉर्मर है, पीएसएल में, लीग्स में, कैरिबियन लीग में बड़ी अच्छी उम्दा परफॉर्मेंसेज की हैं,
बिल्कुल ठीक है।
हम्म।
यंगस्टर है, आगे उसका बड़ा कैरियर है, लेकिन वो अपने आप के साथ भी इसी तरह सिंसियर हो जिस तरह बाबर जो है उसके साथ सिंसियर है।
सही बात।
अपने आप के साथ भी उतना लॉयल हो जितना बाबर उसके साथ लॉयल है। बाबर हमेशा उसकी वजह से तनकीद का सामना उसको करना पड़ता है।
हम्म।
बाबर आजम और रिजवान की जोड़ी बेहतरीन जोड़ी, हमें पता है कि एक सौ बावन ज़ीरो जो इंडिया को हमने हराया था दुबई में, वो मशहूर जोड़ी।
हम्म।
कितना प्रेशर,
उसके बाद आप देखें कि ये इस तरह की जोड़ी है कि इनकी आपस में अंडरस्टैंडिंग है,
हम्म।
यस
उनको पता है कि हमने किस तरह इसको लेके चलना है।
हम्म।
बाबर अगर रन्स नहीं कर रहा तो रिजवान दूसरे एंड से आप देखिएगा उसको शॉट्स मारेगा, उस वो प्रेशर रिलीज करेगा।
हम्म।
जब आपका दूसरा जो पार्टनर है वो प्रेशर रिलीज करता है तो उस वक्त आप भी प्रेशर रिलीज करते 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 रन्स करते जाते हैं। और फिर बाबर ने आपको देखा होगा स्ट्रगल कर रहे थे आयरलैंड के खिलाफ, ए अचानक जो है वो जब रिजवान ने अच्छा खेलना स्टार्ट किया, दूसरे एंड से उनके पार्टनर ने अच्छा खेलना शुरू किया, तो फिर बाबर ने भी एक ओवर में चार छक्के लगाए।
सही। हाँ। हाँ, वो कॉन्फिडेंस मिल जाता है आपको। बिल्कुल सही बात।
तो यही चीज़ें मैटर करती हैं। साइम को अगर 25 से 26 मैच मिल चुके हैं ना, तो ये उनके लिए बहुत बड़ी गनीमत है।
हाँ।
हाँ।
ये अभी Pakistan की रिसेंट हिस्ट्री में इतने ज़्यादा मैचेस नहीं मिले किसी को मुतवातर, गुज़श्ता साल
यस।
बिल्कुल सही बात है, इतनी जल्दी तो मौका भी नहीं मिलता।
से अब तक वो किसी एक टी ट्वेंटी में मिस नहीं हुए।
हाँ।
तो Babar Azam अगर उन पर रिलाई कर रहे हैं तो उनको भी चाहिए कि थोड़ा सा जो है वो Babar Azam की इज्जत का ख्याल करें और अपनी इज्जत का भी ख्याल करें और साथ साथ पच्चीस करोड़ अवाम की इज्जत का ख्याल करें जो Pakistan टीम है। आप Pakistan टीम में से खेल रहे हैं, किसी गली मोहल्ले की टीम नहीं है जिसमें आप जो है वो नो लुक शॉट मारेंगे या आप जो भी चीज़ें करेंगे उससे आउट होंगे, दो तीन ओवर खेलेंगे और आप वापस डगआउट में चले जाएंगे।
हम्म हम्म ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो है ना वो गैरी क्रिस्टन ने इनको की थी कि जो नाम आपके, जो मुल्क का नाम जो आपकी शर्ट पर लिखा है ना, आप उसके ऊपर फोकस करें, क्योंकि अपनी ज़ात के लिए जो है ना वो थोड़ा सा ज़रा इतना नहीं है कि अब नो लुक लगी है तो नो लुक ही करते रहना है, हमने जीत की तरफ भी जाना है।
जी हाँ।
आमिर साहब, अगर प्लेइंग इलेवन की बात की जाए उसके अंदर कारी साहब आपसे भी दोनों से मुखातिब हूँ कि बॉलर बॉलर्स के बारे में बात की जा रही है कि होपफुली शाहीन से ओपन करवाया जाए, नसीम शाह, मोहम्मद आमिर हों और उसके साथ अब्बास आफरीदी हों। इमाद के साथ अभी जो है वो स्टार्ट नहीं किया जा रहा, प्रॉबेबली इमाद को शायद आगे वो लाइक बैटिंग में यूज़ कर सकते हैं अभी अभी इन सीरीज़ के अगर देखा जाए, खासतौर पर आज के मैच की तरफ अगर देखा जाए तो, तो क्या ठीक फैसला है ये?
देखो मेरा, मैं अगर मेरा तजज़िया जो मैंने क्रिकेट खेली है, जो मैंने अठारह बच्चों में से जो मैं टीम पिक करूंगा ना, मेरा फास्ट बॉलर होगा पहले नसीम शाह, शाहीन शाह अफरीदी और मोहम्मद आमिर, ये तीन पेसर के साथ मैं जाऊंगा।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद इमाद वसीम और शदाब या इबरार, क्योंकि हम लोगों ने और बाबर ने जो ट्रस्ट करना है वो शदाब के ऊपर करना है, ठीक है। ये मेरे हो गए दो स्पिनर और तीन फास्ट बॉलर।
हम्म
देखिए आपके पास भी साइम अयूब भी आ जाता है, फिर आपके पास इफ्तिखार भी आ जाता है, टोटल मिला के आपके पास सात बॉलर हो जाते हैं, इनफ है।
हम्म नहीं तो शादाब पर अभी भी आपको यकीन है बॉलिंग पर, बॉलिंग।
नहीं देखिए मेरा, देखिए मेरा एक्चुअली बात ये है कि अब ये पंद्रह मेंबर स्क्वाड का हिस्सा है, अगर हमने इसको यूटिलाइज नहीं करना, इसको अगर हमने बेंच पे बिठाना है, फिर फिर बड़े अफसोस है, फिर ये Pakistan क्रिकेट के साथ बड़ी बड़ी ज्यादती हो रही है। अगर आपने उसको यहां तक लेके पहुंचे, वर्ल्ड कप तक लेके, फिर आपको ना खिलाएंगे ना, फिर चेयरमैन साहब को हम पूछेंगे सर प्लीज आप इस पर थोड़ी इन्वेस्टिगेट करें, ये क्यों अगर यहाँ वर्ल्ड कप तक आ गया है फिर उसको मौका क्यों नहीं दिया जा रहा।
हम्म
मैं तो उसके साथ जाऊंगा अभी, क्योंकि अब वो पंद्रह मेंबर का स्क्वाड है। मगर ये हमारे ये जो पांच और तीन, तीन और दो और दो ऑलराउंडर्स हैं, ये हमारे पास बड़े अच्छे हैं।
हम्म
मगर इसमें जो इंटरेस्टिंग जो बात है, ख्वाजा भाई भी इस पर एग्री करेंगे, जो इमाद वसीम जो मैं उसको जानता हूँ, जितना मैंने उसको देखा है, वो स्पेशलिटी है, वो नया बॉल करता है।
हम्म नया बॉल करता है बिल्कुल।
अगर वो नया बॉल नहीं करता मीरब, अगर वो नीचे आता है, फिर क्वेश्चन मार्क है।